crypto और एनएफटी अनियंत्रित हैं और इनके साथ अत्यधिक जोखिम जुड़ा हो सकता है। संभव है कि इस प्रकार के लेन देन से हुए किसी भी नुकसान के लिए कोई विनियामक सहायता उपलब्ध ना हो। किसी भी सूचना के लिए बिट साइफर लैब्स एलएलपी से support at CoinSwitch dot co पे संपर्क करें।
12 अप्रैल 2023 वो तारीख जब ethereum का shanghai upgrade लाइव हो जाएगा।
The world's second largest cryptocurrency underwent a huge change last year, the merge. That's when Ethereum successfully transitioned to proof of stake. And now, more than half a year later, the protocol's ready for its next major upgrade, Shanghai.
This is going to be perhaps the most important market event of the year, and it might well fundamentally alter Ethereum's price dynamics.
Stake किए गए 18 मिलियन से ज्यादा ethereum unlock हो जाएंगे। तो क्या इस अपग्रेड के बाद ethereum क्रैश हो जाएगा? क्योंकि जो लोग लंबे समय से अपने स्टेक किए ethereum के अनलॉक होने का इंतजार कर रहे हैं वो इसे मास सेलिंग इवेंट में डंप कर देंगे या फिर शुरू होगा ethereum का नया बुल साइकिल। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक तेलंग और स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम देंगे ethereum के shanghai upgrade से जुड़े हर सवाल का जवाब, लेकिन इसके लिए आपको सबसे पहले वीडियो आखिर तक देखनी पड़ेगी। और हाँ, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको एक छोटा सा काम करना है, हमारे यूट्यूब चैनल CoinSwitch को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो लाएं आपको वो तुरंत मिल जाए। Ethereum बिटकॉइन के बाद मार्केट कैपिटलाइजेशन में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी crypto है। सितंबर 2022 में crypto की हिस्ट्री में सबसे बड़ा अपग्रेड ethereum में किया गया। ये प्रूफ ऑफ वर्क से प्रूफ ऑफ स्टेक पर इसकी शिफ्टिंग शुरू हो गई। इसे ethereum मर्ज के नाम से जाना जाता है। Ethereum मर्ज क्या है, इसके बारे में और ज्यादा जानने के लिए आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं। इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब ethereum में आने वाला है एक और बड़ा अपग्रेड जिसका नाम है शंघाई। वैसे तो crypto से वाकिफ ज्यादातर लोग प्रूफ ऑफ वर्क और प्रूफ ऑफ स्टेक के बारे में जानते हैं, लेकिन अगर आप नहीं भी जानते तो मैं बता देता हूं, प्रूफ ऑफ वर्क और प्रूफ ऑफ स्टेक दोनों ही crypto के कंसेंसस मैकेनिज्म है, यानी crypto ट्रांजैक्शंस को प्रोसेस करने का तरीका जिसके जरिए crypto ट्रांजैक्शंस को blockchain पर रिकॉर्ड किया जाता है। यहां सारा खेल ट्रांजैक्शन को वैलिडेट करने का होता है। प्रूफ ऑफ वर्क मैकेनिज्म में कई सारे माइनर्स एक ही ट्रांजैक्शन को वेरीफाई करने के लिए अपनी कंप्यूटेशनल पावर से आपस में कंपीट करते हैं और कोई एक माइनर ही जीतकर ब्लॉक को चेन में ऐड कर पाता है। जीतने वाले माइनर को रिवॉर्ड में कॉइन मिलता है, बाकी माइनर्स खाली हाथ रह जाते हैं और उनकी एनर्जी वेस्ट चली जाती है।
एनर्जी के इसी वेस्टेज को रोकने के लिए आया प्रूफ ऑफ स्टेक। इस मैकेनिज्म में ढेर सारी कंप्यूटिंग पावर का इस्तेमाल एक साथ नहीं होता। इसमें वैलिडेटर अपने स्टेक पे एक दूसरे से कंपीट करते हैं। वैलिडेटर क्या है, इस वीडियो में हम वो आगे बताएंगे। अब वापस आते हैं shanghai upgrade पर। 16 मार्च को Ethereum all core developers execution ने अनाउंस किया कि शंघाई हार्ड फोर्क 12 अप्रैल को लाइव हो जाएगा। shanghai upgrade के बाद वो ethereum अनलॉक हो जाएंगे, जिसे साल 2020 में ethereum 2.0 नेटवर्क का वैलिडेटर बनने के लिए स्टेक पर लगाया गया था। स्टेक किए ethereum की संख्या 18 मिलियन के करीब है। अभी ethereum का भाव करीब 1900 डॉलर्स के करीब है, यानी इसकी वैल्यू 34 बिलियन डॉलर्स से ज़्यादा है। अगर मैं रुपी में कन्वर्ट करूँ ना तो यह फिगर 2.5 लाख करोड़ रुपए से ऊपर पहुंच जाएगा। टेक्निकली देखा जाए तो 12 अप्रैल को दो तरह के अपग्रेड होंगे, Ethereum Shanghai और इथेरियम कपेला। डेवलपर्स ने इन दोनों को मिलाकर एक नाम दिया shapella. Shanghai execution layer fork का नाम है। इसमें EIP 4895 नाम का एक इंपॉर्टेंट अपग्रेड शामिल है, जबकि कपेला कंसेंसस लेयर पर किए गए अपग्रेड का नाम है। ये दोनों मिलकर बीकन चेन को स्टेक किए गए ethereum का विड्रॉल अलाउ करेंगे, यानी आप स्टेक किए गए ethereum को विड्रॉ करके वैलिडेटर से एग्जिट कर पाएंगे। इन दोनों अपग्रेड के बाद फ्यूचर में कोई भी कभी भी ethereum को स्टेक और अनस्टेक कर सकेंगे। अब यहां पर कई लोगों के मन में सवाल होगा कि आखिर ethereum का वैलिडेटर कैसे बना जा सकता है। तो ethereum का वैलिडेटर बनने के लिए दो मेन तरीके हैं। पहला तरीका है सोलो स्टेकिंग। इसके लिए कम से कम 32 ethereum और इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। दूसरा तरीका स्टेकिंग पूल से जुड़ना है। इसमें आप जितने ज्यादा एक्टिव होंगे आप उतनी ही तेजी से रिवॉर्ड हासिल कर सकेंगे। वैलिडेटर्स का काम ट्रांजैक्शन को वैलिडेट करने का होता है। यहां पर यह भी समझने वाली बात है कि यहां मिनिमम 32 ethereum को स्टेक पर इसलिए रखा जा रहा है ताकि किसी भी तरह के फ्रॉड को रोका जा सके। अगर कोई वैलिडेटर ट्रांजैक्शन को वेरीफाई करने में जानबूझकर कोई गड़बड़ी करता है तो उसे उसके स्टेक किए 32 ethereum वापस नहीं मिलेंगे। इस प्रोसेस को स्लैशिंग कहते हैं। अब यहां सवाल उठता है कि shanghai upgrade के आने से क्या-क्या बदलाव आएंगे। क्या स्टेक किए गए ethereum के अनलॉक होने से मार्केट में बड़ा फॉल देखने को मिलेगा? क्या ethereum में प्राइस क्रैश होगा या बुलरन दिखेगा? shanghai upgrade से कई क्रिटिकल अपडेट और एलिमेंटल चेंजेस देखने को मिलेंगे। इस अपग्रेडेशन में सबसे बड़ा बदलाव आएगा गैस फीस में, इसमें भारी कमी आएगी। दूसरा बदलाव लॉक्ड टोकन के रिलीज होने से होगा। वैलिडेटर पार्शियल या फुल विड्रॉल का ऑप्शन चुन सकते हैं। पार्शियल विड्रॉल में 32 ethereum के मिनिमम डिपॉजिट को छोड़कर अर्न किए गए सभी रिवॉर्ड और फंड को वैलिडेटर के विड्रॉल एड्रेस पर भेज दिया जाएगा। वैलिडेटर फुल विड्रॉल का ऑप्शन भी चुन सकते हैं। crypto एक्सपर्ट्स के मुताबिक स्टेक किए गए करीब 18 मिलियन ethereum के एक साथ रिलीज होने से इसके प्राइस में बड़ा मूवमेंट दिख सकता है। शॉर्ट टर्म में प्राइस ड्रॉप भी आ सकता है, लेकिन नेटवर्क में लगातार हो रहे इंप्रूवमेंट के कारण लॉन्ग टर्म में प्राइस ऊपर जाने की उम्मीद है, यानी इसमें बुल रन देखने को मिल सकता है। तो जिस तरह का सिनेरियो बन रहा है उसमें उम्मीद कम ही है कि स्टेक किए गए ethereum को एक साथ मार्केट में डंप किया जाए। इस अपग्रेड से लॉन्ग टर्म ethereum इन्वेस्टर्स का ट्रस्ट बढ़ने की उम्मीद ज्यादा है। ऐसे में आने वाले दिनों में ethereum की स्टेकिंग भी बढ़ सकती है। सो गाइस, कितना एक्साइटेड हैं आप ethereum के shanghai update के बारे में? Do let us know नीचे कमेंटवा करके, और crypto के बारे में हर लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए join us on CoinSwitch. बस फटाफट वो घंटा बजा दीजिए और वो सब्सक्राइब वाला बटन है ना, जरा जोर देकर दबा दीजिए। Thank you है जी।
crypto और एनएफटी अनियंत्रित हैं और इनके साथ अत्यधिक जोखिम जुड़ा हो सकता है। संभव है कि इस प्रकार के लेन देन से हुए किसी भी नुकसान के लिए कोई विनियामक सहायता उपलब्ध ना हो। किसी भी सूचना के लिए बिट साइफर लैब्स एलएलपी से support at CoinSwitch dot co पे संपर्क करें।